अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को एक और नए scale की calibration सिखाने जा रहा हूँ। इसका जो है ये एक्सिस का इंडिकेटर है और इसका मॉडल है AX80i। आज जो है मैं इसकी आपको calibration भी समझाऊंगा और उसके अलावा मैं इसमें बताऊंगा कि आप इसकी कैपेसिटी किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, इंक्रीमेंट कैसे चेंज कर सकते हैं, डेसिमल पॉइंट कैसे चेंज कर सकते हैं और उसके अलावा अगर आपने इसको कंप्यूटर के साथ सेटिंग करनी है वो आप किस तरीके से कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप किसी भी लोड सेल के साथ कनेक्ट करते हैं तो इसके लोड सेल के कनेक्शन किए हैं, इसके मुतालिक मैं आपको कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले जो है आप ये देख सकते हैं कि इसमें जो है ये 5 पिन कनेक्टर लगता है। ये 5 पिन कनेक्टर है, इसमें 1 और 2 जो है इनपुट की है, 3 और 4 जो है वो सिग्नल की है। उसके अलावा ये जो 9 पिन फीमेल कनेक्टर लगा हुआ है, इसमें जो है ये वाली पिन जो है कंप्यूटर के साथ डायरेक्ट कनेक्ट होती है। उसके अलावा ये पावर की केबल है जो कि इसको चार्ज करती है, ये ऑन ऑफ का एक स्विच दिया हुआ है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके कनेक्शन की। कनेक्शन की आपको समझ लग गई, 1 और 2 जो है उसकी इनपुट है, 3 और 4 जो है इसकी सिग्नल है। तो ये मैं कनेक्टर जो है यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, 5 पिन फीमेल कनेक्टर इसमें लगेगा। और अब जो है, अब मैं अगर इसको ये मैं कर रहा हूँ तो ये 200 kg तक इसकी टोटल कैपेसिटी सेट हुई हुई है, 200 kg तक इसकी टोटल कैपेसिटी है। तो अब मैं इसकी कैपेसिटी जो है 50 kg के ऊपर सेट करूंगा और इसकी मैं calibration करूंगा। सबसे पहले जो है मैं इसको कैपेसिटी वगैरह चेंज करने हैं, मैं आपको बताता हूँ कैपेसिटी आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं कि फंड्स के बटन को आपने दबा के रखना है, दबा के रखेंगे तो यहाँ पे ये कोड मांगेगा। अब आपने क्या करना है, यहाँ से इसका कोड आपने उल्टी साइड से शुरू कर देना है। इसका कोड है 5398, 5398 जो है इसका कोड है। उसके बाद आपने फंड्स के बटन को दबाना है, एंटर हो जाएगा। अब जो है ये हमें दे रहा है कि अगर इसमें इसकी अपनी बिल्टन भी दी हुई है, कैपेसिटी, डेसिमल पॉइंट और डिवीज़न इसके अंदर बिल्टन भी है। फ़र्ज़ करें इस टाइम जो ये ब्लिंक कर रहा है ये 30 kg 3 इसके डेसिमल होंगे और 1 ग्राम के ऊपर ये चलेगा। अगर यहाँ से हम चेंज करते हैं तो ये 30 kg 3 ग्राम और 2 डेसिमल के ऊपर चलेगा। इसी तरीके से ये 30 kg 3 decimal 5 ग्राम पे चलेगा। इसी तरीके से ये 30 kg 2 decimal और 10 ग्राम के ऊपर आ जाएगा। तो इस तरीके से जो है ना ये अब 50 kg आ गया, 50 kg 3 decimal और 10 ग्राम, ये 1 ग्राम। इसी तरीके से ये आप चेंज भी इसके अंदर अपने बिल्टन दिए हुए हैं वो ऑटोमेटिक आप ये दिखा सकते हैं।
खुद ही यहाँ से चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर हमने अपनी मर्ज़ी से करना है कि फ़र्ज़ करें हमें चाहिए 50 kg चाहिए और हम 2 डेसिमल पे रखना चाहते हैं, वो हम किस तरीके से करेंगे? यहाँ से हमने चेंज करते हुए यूज़र को ढूंढना है। ये आप देख रहे हैं ये यूज़र की ऑप्शन आ रही है। अब हम यूज़र के अंदर एंटर हो जाते हैं, यहाँ से हम एंटर हो जाएंगे और यहाँ पर वो दे रहा है इसका कोड अब मांग रहा है। अब capacity change, capacity division, decimal point change करने के लिए जो कोड है वो है 50। यहाँ से हमने राइट साइड पर आगे राइट एरो से अप एरो की मदद से यहाँ पे 5 लिख देंगे। अप एरो की मदद से 5 लिख दिया। उसके बाद दोबारा हमने एंटर के बटन को प्रेस करेंगे। अब ये जो है ये इसकी फुल कैपेसिटी आ गई है। फुल कैपेसिटी अगर हमने चेंज करनी है, फ़र्ज़ करें 50 करनी है, तो यहाँ से इसको हम ख़त्म कर देते हैं। ये 200 kg, 300 kg है। यहाँ से पहले 5 लिख दूँ मैं, 50 बन 150 बन गया। यहाँ से मैं 50 इसको ख़त्म कर दिया, ये 50 kg इसकी फुल कैपेसिटी होगी। अब उसके बाद मैं दोबारा एंटर के बटन को प्रेस करूंगा। ये डेसिमल पूछ रहा है, डेसिमल पॉइंट कितने हैं, मैं 2 रखना चाहता हूं। अगर मैं 3 रखना चाहता हूं, यूज़र के अंदर हम अपनी मर्जी से भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे 2 डेसिमल पॉइंट रख दिए। उसके बाद फिर मैं एंटर के बटन प्रेस करूँगा। अब वो डिवीज़न पूछ रहा है कि आप 1 ग्राम से चलाना चाहते हैं, 10 ग्राम पे से चलाना चाहते हैं। इस टाइम उनके 2 डेसिमल हैं तो ये 10 ग्राम के ऊपर चल रहा है। मैं 10 ग्राम के ऊपर चलाना चाहता हूँ या 20 ग्राम के ऊपर चलाना चाहता हूँ। यहाँ मैं 2 रख देता हूँ या ये मैं 5 कर देता हूँ इसको। उसके बाद मैं फिर एंटर के बटन को प्रेस करूँगा और दोबारा एंटर के बटन को प्रेस करते हुए बाहर आ जाऊँगा। अब ये आप देख सकते हैं मिनिमम जो है ये 5 ग्राम पे चल रहा है। इसको मैं 0 कर देता हूँ, मिनिमम ये 5 पे चल रहा है और हल्का सा भी मैं देता हूँ ये 500 ग्राम के ऊपर चल रहा है। और इसकी फुल कैपेसिटी जो है इस टाइम 50 kg हो गई है। ये 50 के kg के बाद आगे एरर दे देगा, 50 है थोड़ा सा ऊपर जाता है। अब अगर मैं इसकी calibration करना चाहता हूँ तो अभी मैं एक दफ़ा ऑफ करके भी ऑन करके देख लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं 50 kg इसने टोटल कैपेसिटी बताई है। ऑन जब भी ऑन होता है उसके सबसे पहले ये फुल कैपेसिटी बताते हैं। 50 kg इसकी फुल कैपेसिटी थी। अब जो है मैं इसकी बेसिक calibration करूँगा।
तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये कहता चलूँ कि हमारे चैनल में हर तरह के weighing scale की calibration, weighing indicator की रिपेयरिंग, लोड सेल रिपेयरिंग, हर तरह के इंडिकेटर की calibration, लोग weighing scale में किस तरह से चीटिंग करते हैं, weighing scale की प्राइस, और आप लोगों को weighing scale से रिलेटेड किसी किस्म का भी कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग हमारे से यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो अगर आप लोग हमारे चैनल में न्यू हैं और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन के ऊपर फ़ौरन क्लिक करें और साथ साथ बेल आइकन के ऊपर क्लिक करते हुए ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर भी क्लिक करें। उससे ये होगा कि हम जो भी न्यू वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को फ़ौरन मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप लोगों को वीडियो से थोड़ा सा भी फ़ायदा हासिल हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हम लोग जो आप लोगों की हेल्प कर रहे हैं हमें पता लगे कि आप लोगों को इससे फ़ायदा भी हो रहा है या नहीं। तो चलें दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
यानी सिंपल इसकी है, अभी हमने डेसिमल पॉइंट कैपेसिटी इंक्रीमेंट जो है वो हमने चेंज करना सीख ली है। अब इसकी हम सिंपल calibration करते हैं। calibration के लिए आपने सबसे एक जो आपने नोट करना है, आपने होल्ड का बटन calibration के दरमियान में नहीं दबाना है। आपने ये सबसे पहले जो calibration मोड के अंदर जाना है, 0 और फंस के बटन को एक साथ दबाना है। ये दबा के हम रखेंगे दोनों बटन को, तो यहाँ पे काल आ जाएगा। जब काल आएगा तो यहाँ पे 50 लिखा हुआ आ गया। अब हमने क्या करना है, टीयर के बटन को एक दफ़ा दबाया और टोटल की मदद से हमने राइट साइड पे जाना है। टोटल की मदद से राइट साइड पे आ गए। फ़र्ज़ करें कि अगर हमने यहाँ से इस साइड पर आ जाते हैं, यहाँ पर आ गया, अब हमने दोबारा पीछे जाना है तो हमने टोटल की मदद से ही राइट साइड से जाते हुए दोबारा यानी 5 को चेंज करेंगे। हमने होल्ड के बटन को प्रेस नहीं करना। अब यहाँ से जाते हुए मैं इसको फ़र्ज़ करें इस टाइम मेरे पास 10 kg का डेड वेट है, यहाँ पे मैंने 10 लिख दिया है और 10 kg के डेड वेट को मैं प्लेटफॉर्म के ऊपर रख दूँगा। ये मैं प्लेटफॉर्म के ऊपर रख दिया डेड वेट को। अब हमने क्या करना है, अब ये होल्ड की मदद से यहाँ पर एंटर होगा, यहाँ पे फंस की मदद से एंटर नहीं होगा, यहाँ पे होल्ड की मदद से एंटर होगा। ये होल्ड की मदद से एंटर किया हमने, ये 10 kg dead weight को ये पूरा बता रहा है। अगर हम डेड वेट को हटाते भी हैं, ये पूरा ज़ीरो भी हो गया। दोबारा हम रखते हैं तो ये हमें 10 kg पूरा बता रहा है। तो जब आप calibration के मोड के अंदर होंगे तो उसमें आपने होल्ड की मदद से आपने राइट साइड पर नहीं आना, होल्ड की मदद से आपने एंड के ऊपर एंटर करना है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आप लोगों को AX80i जो इंडिकेटर है उसकी समझ लग गई होगी। अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है या आप लोग ये परचेज़ करना चाहते हैं या अगर आप लोगों को कोई चीज़ समझ ना लगी हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Thanks for watching.